हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Health7 में। फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे कि छः महीने से छोटे बच्चे के लिए स्तनपान, माँ का दूध क्यों ज़रूरी है, उससे होने वाले लाभ क्या-क्या हैं और बच्चे को सिर्फ और सिर्फ स्तनपान कराने के लिए क्यों कहा जाता है। अगर बच्चे को हम गाय का दूध, भैंस का दूध या फार्मूला मिल्क देंगे तो उससे बच्चे पे क्या दुष्प्रभाव पड़ेगा। तो ये वीडियो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि ये वीडियो आपके बच्चे के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है अगर आपका बच्चा ज़ीरो से सिक्स मंथ का है तो। तो फ्रेंड्स, हम लोग बिना समय को गवाए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जब बच्चा पैदा होता है तो कहा जाता है कि जितना जल्दी हो सके उसे माँ का दूध ज़रूर पिलाएं। क्यों? क्योंकि माँ के दूध में रोग प्रतिरोधक क्षमता होती है। अगर बच्चा पैदा होते ही एक घंटे के अंदर या जितना जल्दी हो सके माँ का दूध पी लेता है तो वो बच्चा सारे रोगों से हमेशा लड़ सकता है। पाँच साल तक उस बच्चे को कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। साथ ही साथ वो बच्चा हमेशा सामान्य बच्चों में रहता है, कुपोषित की श्रेणी में नहीं आता है। फ्रेंड्स, इसके साथ साथ ये कहा जाता है कि छः महीने तक सिर्फ और सिर्फ माँ का दूध देना है, ऊपरी आहार कुछ भी नहीं देनी, इनफैक्ट पानी तक भी नहीं देना है। फ्रेंड्स, अगर पानी तक नहीं देने की बात हो रही है तो बच्चे को अगर आप गाय या भैंस का दूध या फार्मूला मिल्क दे देंगे तो बच्चे पे आप सोच सकते हैं गाय का दूध है तो थोड़ा बहुत पानी मिला होता है, भैंस के दूध में भी मिला ही होता है, फार्मूला मिल्क हम पानी डाल के ही बनाते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके बारे में अभी हम लास्ट में बात करेंगे कि इससे होने वाले दुष्प्रभाव क्या-क्या हैं। पहले हम ब्रेस्ट फीड की ही बात करते हैं, स्तनपान माँ के दूध की बात करते हैं। तो छः महीने तक बच्चे को पानी भी नहीं देना होता है। क्यों? क्योंकि जो माँ का दूध होता है उसे पचाने की क्षमता बच्चे के अंदर पूरी पूरी होती है। कभी भी माँ का दूध पीने के बाद बच्चे को कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। क्यों? क्योंकि माँ का दूध नेचुरल होता है, माँ के दूध में कोई भी मिलावटी नहीं होता है। इसके साथ साथ अगर हम पानी की बात करें कि बच्चे को प्यास नहीं लगती होगी, गर्मी का मौसम है, गांव में मैं विजिट करती हूँ, कभी-कभी देखती हूँ कि लोग चौथे महीने में बच्चे को पानी पिला रहे होते हैं मई जून के महीने में, लेकिन ऐसी गलती नहीं करना है। क्यों? क्योंकि माँ के दूध में बच्चे को नाइन्टी परसेंट पानी और टेन परसेंट दूध निकलता है। अगर आप चाहती हैं तो आप खुद इसको प्रैक्टिकली देख सकती हैं कि जो मैं कह रही हूँ वो सही है या नहीं। आप जब भी बच्चे को दूध पिलाने जाइए तो सबसे पहले अपने ब्रेस्ट को एक तरफ से दबाइए, सबसे पहले दूध पिलाने से पहले दबाइए और उस दूध को देखिए कि कैसा निकल रहा है। तो फ्रेंड्स, बिल्कुल पानी जैसा दूध निकलेगा।
फिर आप बच्चे को ब्रेस्ट फीड कराइए। ब्रेस्ट फीड कराने के बाद लास्ट में जब 15-20 मिनट आप ब्रेस्ट फीड बच्चे को करा ले रही हैं, दूध पिला दे रही हैं, उसके बाद फिर आप हल्का सा दूध अपना निकाल के देखिए, बहुत गाढ़ा सा दूध निकलेगा। तो फ्रेंड्स, फ़र्क आपको खुद ब खुद समझ में आ जाएगा कि माँ का दूध बच्चे के लिए क्यों ज़रूरी है और बच्चे को छः महीने तक पानी क्यों नहीं देना होता है। क्योंकि एक तो बच्चे का जो पेट होता है वो बहुत छोटा सा होता है। अगर हम बच्चे को अलग से पानी देंगे तो पहली बात कि बच्चे का पेट भर जाएगा, फिर वो माँ का दूध नहीं पिएगा। अगर वो माँ का दूध नहीं पिएगा तो उसका वज़न घटने लगेगा। दूसरी बात कि बच्चा माँ के पेट, माँ के दूध से पानी ले रहा है, जैसा मैंने पहले बताया कि 90 परसेंट बच्चे को पानी मिल रहा है। अगर बच्चा अलग से बाहरी पानी फिर ले लेगा तो ऐसे में बच्चे को निमोनिया और डायरिया होने के चांसेस होते हैं। क्यों? क्योंकि पानी की मात्रा ज़्यादा हो जाएगी, बच्चे को निमोनिया की प्रॉब्लम हो सकती है, या फिर अगर बच्चा उसे नहीं पचा पाएगा तो बच्चे को डायरिया की प्रॉब्लम हो सकती है, जो कि बच्चे के लिए बहुत ही जानलेवा या ख़तरनाक साबित हो सकता है। तो फ्रेंड्स, आपको अपने बच्चे को पैदा होने के जस्ट एक घंटे के अंदर या जितनी जल्दी हो सके अपना दूध पिलाना है। उसके बाद छः महीने तक सिर्फ और सिर्फ ब्रेस्ट फीड कराना है। आपको यहाँ विशेष ध्यान देने वाली बात ये है कि जब आप बच्चे को ब्रेस्ट फीड करा रही हैं तो उस समय आप पहले कहीं खुद आराम से बैठ जाइए। उसके बाद आप बच्चे का जो सर है उसको थोड़ा ऊपर रखिए और जो पैर है उसको नीचे, मतलब बिल्कुल ऐसे ऐसे आकार में हो, ऐसे। आप ब्रेस्ट को सी के आकार में पकड़िए, सी के आकार में, और आपको ऊपर से कुछ नहीं करना, नीचे से आपको थोड़ा सा पुश करना है। अगर आप बच्चे को एक हाथ से पकड़िए तो दूसरे हाथ से ब्रेस्ट आप सी के आकार में पकड़िए और नीचे से आप पुश करिए, क्योंकि जो दूध की ग्रंथियाँ होती हैं वो नीचे से आती हैं। क्योंकि बच्चा बहुत छोटा होता है, वो मेहनत नहीं कर सकता है, वो मुंह में डाला, मिला मिला नहीं मिला तो थक के सो जाता है, थोड़ा बहुत सक करता है, खींचता है, फिर सो जाता है। तो आपको अपने बच्चे की हेल्प करनी है कि ताकि बच्चा प्रॉपर तरीके से दूध पी पाए। और यही लोग नहीं करते हैं, फिर कहते हैं गांव में कि दूध वे नहीं बन रहा है, दूध कम हो रहा है, इसलिए बच्चे को ऊपर का दूध पिलाया जा रहा है, मतलब तमाम तरीके के बहाने। <coughs> ऐसा क्यों होता है? क्योंकि उन्हें तरीका ही नहीं पता होता। इसीलिए मैं ये वीडियो बना रही हूँ कि आप कहीं गांव लेवल पे हो, शहर लेवल पे हो, आपको ये चीज़ पता हो कि कैसे बच्चे को छः महीने तक रखना होता है, ख़ास तौर से ब्रेस्ट फीड मतलब स्तनपान को लेकर के। तो फ्रेंड्स, आपको नीचे से सी के आकार में ब्रेस्ट को पकड़ना है, नीचे से पुश करना है, तब जाके दूध आएगा और बच्चा ईजिली पी पाएगा। इसके साथ साथ आपको ये भी ध्यान देना है कि जब बच्चा दूध पी रहा हो तो जो निप्पल्स है उसके अगल बगल के जो काले भाग हैं वो बच्चे के मुंह में पूरी तरीके से हों।
तभी बच्चा मुंह, मतलब पूरा मुंह बच्चे का खुला हो, ऊपर के होंठ ऊपर की तरफ, नीचे के होंठ नीचे की तरफ, और जो नाक हो बच्चे का, नाक वो छाती में सटा हुआ हो, ब्रेस्ट में सटा हुआ हो, लेकिन इस तरीके से कि बच्चा सांस ले पा रहा हो। बच्चे की जो ठुड्डी है ये, ये नीचे के छाती में सटा हुआ हो, लेकिन बच्चा सांस ले पाए, इस बात का आपको विशेष ध्यान देना है कि नाक दबी ना रहे। फ्रेंड्स, आप निप्पल, जैसे मैंने बताया कि निप्पल के जो किनारे का जो भाग होता है वो बच्चे के मुंह में पूरी तरीके से जाना चाहिए। और बच्चा अगर पीते पीते सो गया, क्योंकि छोटा बच्चा होता है वो दो तीन मिनट पीते पीते सो जाता है, तो आपको उसको जगाना है। आप पैर पे जगाइए, खुजी करिए, आप कान के पास खुजी करिए, बच्चे को जगाइए और बच्चे को फिर ब्रेस्ट फीड कराइए। कम से कम एक तरफ का ब्रेस्ट जो आप बच्चे को फीड करा रहे हैं वो पंद्रह से बीस मिनट तक कराइए। लास्ट में आप खुद थोड़ा सा मतलब निकाल के देखिए दूध निकल रहा है कि नहीं। जब निकलना बंद हो जाए तभी आप नेक्स्ट टाइम दूसरी तरफ का जो ब्रेस्ट है वो आप फीड बच्चे को कराएं। क्या होता है गांव पे कि पाँच मिनट लोग इधर पिलाते हैं, पाँच मिनट उधर, कहानी ख़त्म, दो मिनट इधर, दो मिनट उधर, कहानी ख़त्म। लोगों का मानना है कि दोनों साइड का पिलाना चाहिए, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। आप अगर इस बार इस साइड का पिला रहे हैं तो अगली बार आप उस साइड का पिला दीजिए, एक ही साथ पिलाना ज़रूरी नहीं है। तभी तो पंद्रह बीस मिनट आप एक साइड का पिला पाएंगे। और जब आप पंद्रह बीस मिनट पिलाएंगे तभी जो मैंने बताया है कि नाइन्टी परसेंट पानी और टेन परसेंट दूध, तो वो नाइन्टी परसेंट जो पानी है शुरू में वही आता है, तो बच्चा पानी ही पीता है और लास्ट में दूध पाता है। तो जब आप पंद्रह बीस मिनट पिलाएंगे तभी बच्चा लास्ट वाला जो प्योर दूध है वो पी पाएगा। अगर आप दो दो मिनट पिलाएंगे तो बच्चा इधर का पानी पिया, इधर का पिया, ऐसे में ही बच्चे दुबले पतले रहते हैं, उनकी ग्रोथ स्लो हो जाती है, उनका वजन कम रहता है। अगर बच्चा ओरिजिनल वो लास्ट वाला दूध पीता है तभी बच्चे का जो ग्रोथ है वो सही होता है और बच्चे का वजन तेज़ी से बढ़ता है, बच्चे स्वस्थ रहते हैं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि आपको ब्रेस्ट फीड के बारे में सारी जानकारी मिल गई होगी। फिर भी अगर आपको कुछ लग रहा है कि मुझसे कुछ छूट गया तो आप कमेंट करिएगा, मैं उसका आंसर ज़रूर दूँगी। इसके बाद अब हम बात करेंगे कि बच्चे के लिए breast feed cow milk, sorry formula milk, cow milk या फिर बफेलो गाय का या भैंस का दूध बच्चे के लिए क्यों दुष्प्रभाव क्रिएट करता है, क्या प्रॉब्लम हो सकती है। तो फ्रेंड्स, फार्मूला मिल्क बच्चा अगर लेगा तो वो जो चीज़ें बनी होती हैं वो नेचुरल नहीं होती हैं। इससे बच्चे का पेट तो भर जाएगा लेकिन बच्चे की उस तरीके से ग्रोथ नहीं हो पाएगी जो बच्चा माँ का दूध पिएगा और जो फार्मूला मिल्क, दोनों में आपको खुद ही अंतर पता चलेगा। मेंटली जो है बच्चे का डेवलपमेंट वो स्लो हो जाता है क्योंकि फार्मूला मिल्क में वो सारी चीज़ें नहीं होती जो माँ के दूध में होती हैं।
बच्चे का ग्रोथ स्लो होता है, बच्चा उस तरीके से सोचने समझने की उसकी क्षमता जो है आगे जाके उस बच्चे के मुकाबले में कमज़ोर रहती है जो बच्चा माँ का दूध पिया रहता है। अगर आप बच्चे को गाय या भैंस का दूध दे रहे हैं तो फ्रेंड्स वो बहुत हार्ड होता है और वो बच्चे को पचाने में प्रॉब्लम होती है, जिसकी वजह से बच्चे को कभी उल्टी, कभी पेट ख़राब होना, डायरिया होना या फिर बच्चा हमारा बहुत ज़्यादा बीमार होने लगता है, क्योंकि वो दूध बहुत ही हार्ड होता है, बच्चे को पिलाने लायक नहीं होता है। तो फ्रेंड्स ये थे इसके दुष्प्रभाव। ये वीडियो आपके लिए कितना यूजफुल था आप लोग हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपका बच्चा ज़ीरो से सिक्स मंथ का है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, आप इसे पूरा देखिएगा। आपकी जानकारी में जितने भी लोग होंगे जिसका बच्चा छोटा है उसे शेयर भी करिएगा, या जो प्रेग्नेंट लेडीज़ हैं अभी बेबी होने वाला उनसे भी शेयर करिएगा ताकि उन्हें पता हो कि बेबी के साथ कैसे ट्रीट करना है। और Health7 पे फर्स्ट टाइम है तो Health7 को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.